सो, जैसे कि काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन है जो कि सेवन सेम के बाद एट सेम में आए हैं। अभी कॉलेजेस जाना आपने स्टार्ट नहीं किया है और कर भी दिया है तो अभी भी कंफ्यूजन है कि जो आपका 8th Semester का syllabus दिया हुआ है, B.pharma 8th Semester की बात कर रही हूँ मैं, उसमें आपके टोटल जो सब्जेक्ट अगर काउंट करें तो थर्टीन बैठते हैं। तो क्या आपको वो तेरह के तेरह सब्जेक्ट पढ़ने हैं? तो यही कंफ्यूजन दूर करने के लिए आज का मेरा ये वीडियो है। आपको तेरह सब्जेक्ट नहीं पढ़ने हैं, कोई भी चार सब्जेक्ट इनमें से पढ़ने हैं। किस तरीके से डिसाइड होगा वो मैं आपको बता देती हूँ, ठीक है। तो 8th Semester का आज हमें syllabus देखना है। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे B.pharma 8th Semester जो फर्स्ट सब्जेक्ट आपका दिया है आठ सौ एक T, eight zero one T biostatistics and research methodology, ठीक है। अब देखिए जो आपका फर्स्ट सब्जेक्ट दिया है Biostatics एंड रिसर्च मेथोडोलॉजी, इसमें आपको ये सब्जेक्ट पढ़ना है, ये कंपलसरी है। 8th Semester में ये सब्जेक्ट कंपलसरी है, तैयारी स्टार्ट कर दीजिए, नोट्स हमारे पास मिल जाएंगे। उसके बाद देखिए सेकंड सब्जेक्ट की अगर मैं बात करूं, सेकंड सब्जेक्ट आपका दिया हुआ है बी पी आठ सौ दो टी, जो है social and preventive pharmacy, social and preventive pharmacy, ये भी आपका पर्टिकुलर सब्जेक्ट है जो कि कंपलसरी है, आपको ये पढ़ना है, ठीक है। ये सब्जेक्ट पे टिक कर लीजिए, Biostatics पे टिक कर लीजिए, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट सब्जेक्ट की अगर मैं बात करूं, आपका जो थर्ड सब्जेक्ट है, देखिए यहाँ पे आपको कुछ अलग देखने को मिलेगा। यहाँ पे सीधा है बी पी आठ सौ तीन टी ए, ठीक है। यहाँ पे एक पार्ट और डाल दिया साइड में ए, ये ए पार्ट है जो कि क्या दिया हुआ है, pharmaceutical marketing management, first subject हो गया आठ सौ तीन का। उसके बाद आठ सौ तीन का सेकंड सब्जेक्ट की अगर मैं बात करूं, आठ सौ बी पी आठ सौ तीन टी बी, तो ये जो सेकंड सब्जेक्ट आपका दिया हुआ है मीन्स आठ सौ तीन का जो बी पार्ट है ये है quality control and standardisation herbals. उसके बाद आठ सौ तीन का थर्ड सब्जेक्ट की अगर मैं बात करूं तो कॉस्मेटिक साइंस, ठीक है, कॉस्मेटिक साइंस, राइट। उसके बाद नेक्स्ट अगर मैं बात करूं आपका आठ सौ तीन का डी पार्ट, डी सब्जेक्ट क्या है, pharmacological screening method, pharmacological screening method. Next अगर मैं बात करूं आपका आठ सौ तीन टी का ई पार्ट, ई पार्ट क्या है, बी पी आठ सौ तीन टी का ई पार्ट है advanced instrumentation techniques, advance instrumentation techniques. Next subject की अगर मैं बात करूं आठ सौ चार, अब आ गया है आपका आठ सौ चार टी का ए पार्ट है फार्मास्यूटिकल रेगुलेटरी साइंस। क्या करना है वो मैं अभी आपको बताऊंगी इन सब्जेक्ट्स में से, ठीक है। पहले आप सब्जेक्ट्स देख लीजिए कौन कौन से हैं। उसके बाद आठ सौ चार टी का बी पार्ट है आपका फार्माकोविजिलेंस, फार्माकोविजिलेंस। उसके बाद नेक्स्ट अगर मैं बात करूं आपका दिया हुआ है यहाँ पे 804 टी का C part, computer aided drug design, computer aided drug design, okay. Next आपकी अगर मैं बात करूं यहाँ पे 804 टी का डी सब्जेक्ट जो दिया है वो है cell and molecular biology, cell and molecular biology, right. उसके बाद देखिए यहाँ पे 804 टी का जो ई सब्जेक्ट है वो है dietary supplement and nutraceuticals, dietary supplement and nutraceuticals, right. उसके बाद नेक्स्ट अगर मैं बात करूं 804 टी का जो एफ पार्ट है, एफ सब्जेक्ट है, वो कौन सा दिया हुआ है, pharmaceutical product development, pharmaceutical product development, right. उसके बाद देखिए यहाँ पे आपका दिया हुआ है प्रैक्टिस स्कूल, जो कि क्या है, प्रैक्टिकल परफॉर्मेंस है ये। सो ये हो गए आपके टोटल चार सब्जेक्ट। चार सब्जेक्ट कैसे हुए, आपका दिया है बीपी 801, बीपी 802, बीपी 803 और बीपी 804। जो दो शुरू के सब्जेक्ट बताए मैंने आपको वो कंपलसरी हैं, 801 और 802। अब आ जाते हैं 803 की अगर हम बात करें तो 803 में जो आपके पांच पार्ट दिए हुए हैं, 803 में कितने पार्ट दिए हुए हैं आपके, आपके दिए हुए हैं 803 में पांच पार्ट। तो इन पांच पार्ट में से कोई भी एक पार्ट आपका कॉलेज डिसाइड करेगा, ठीक है। कोई भी एक पार्ट कौन डिसाइड करेगा, आपका कॉलेज डिसाइड करेगा। मोस्टली इसमें कॉस्मेटिक्स डिसाइड किया जाता है, कॉस्मेटिक चूज करता है आपका कॉलेज। अब वो आपके कॉलेज के ऊपर है कि आपका कॉलेज कौन सा सब्जेक्ट आपको डिसाइड करके देता है और वो आपको पढ़ने के लिए बोला जाता है, ठीक है। तो ये हो गया एक कंफ्यूजन क्लियर हुई आपकी। ऐसे ही 804 में जो छह पार्ट दिए हुए हैं इनमें से भी कोई भी एक पार्ट आपका, कोई भी एक सब्जेक्ट आपका कॉलेज आपको डिसाइड करके देगा और वो आपको पढ़ना है। तो टोटल आपको चार सब्जेक्ट की ही स्टडी करनी है, उसके लिए परेशान नहीं होना है। कोई भी चार सब्जेक्ट आपको पढ़ने हैं जिसमें से दो कंपलसरी है, उनके नोट्स हमारे पास अवेलेबल हैं, बाकी के दो के भी हमारे पास नोट्स अवेलेबल है, वो आप कंफर्म कर सकते हैं कि कौन से सब्जेक्ट आपके कॉलेज में कराए जा रहे हैं। ओके, कंफ्यूजन क्लियर हो गया है। आगे भी कोई भी कंफ्यूजन होता है तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं और हमारी कॉन्टैक्ट डिटेल आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और हमारे जो नोट्स की लिंक है 8th Semester की वो भी आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। ज़्यादा जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे कॉन्टैक्ट डिटेल दी गई है, वहाँ से आप डायरेक्टली हमें कॉल करके पूछ सकते हैं। Thank you so much.